अस्सलाम वालेकुम my dear student. हम कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं चैप्टर नंबर फोर की The pride of Pakistan. आज हम उसमें करेंगे write a descriptive paragraph on the topic a zoo. एक descriptiveparagraph लिखें जिसका टॉपिक है A Zoo. ज़ू चिड़ियाघर को कहते हैं। What is descriptiveparagraph? सबसे पहले हम देखते हैं कि पैराग्राफ कहते हैं एक बंद को और डिस्क्रिप्टिव जो है उसको किस तरह से बयान किया जाता है। The paragraph that describe or give clear picture of a person, event, place or thing in such a way that a picture is formed in the reader's mind. Descriptiveparagraph का मतलब है कि आप एक किसी भी चीज़ के बारे में, किसी जगह के बारे में अपने अल्फाज से इस तरह का समा बांधते हैं कि पढ़ने वाले के ज़हन में एक पिक्चर बन जाए। It does not tell the reader that flower is beautiful. It shows them that flower is beautiful with words. The reader feels like he or she is part of the writer's experience of what is being described. जैसे लिखने वाला सिर्फ ये नहीं कहता कि फूल खूबसूरत है, बल्कि वो अपने अल्फाज के ज़रिए उस फूल की खूबसूरती को बयान करता है ताकि पढ़ने वाला महसूस कर सके कि जो लिखने वाले ने जो तजर्बा है वो बिल्कुल वैसा ही वो डिस्क्राइब कर रहा है, बयान कर रहा है और पढ़ने वाला उसको महसूस कर सके। जैसे खाली ये ना कि कि फूल खूबसूरत है, बल्कि बताए gently blowing in the breeze. आप देखें कि आप देख सकते हैं तसव्वुर की आंख से कि हवा चल रही है और फूल जो है उसके साथ हिल रहा है। The buzz of bees coming to drink the nectar. आपके कानों में मक्खी की भिनभिनाहट सुनाई दे रही है कि शहद की मक्खियां उसके ऊपर रस चूसने के लिए आ रही हैं। एज स्वीट एज हनीसकल, आप जो है उसकी खुशबू महसूस कर सकें कि जिस तरह से, और सॉफ्ट वेलवेटी पेटल्स के उसकी जो पंखुड़ियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा नरम है मखमल की तरह, तो आपको लग रहा है जैसे आप मखमल मखमल पे हाथ फेर रहे हैं। Tasty in salads and teas, अगर आप उन उसे खाएं तो वो बहुत खुश जायका है। तो ये है एक ब्यूटीफुल फ्लावर की डिस्क्रिप्शन। तो अब हम क्या करते हैं, हम ज़ू की डिस्क्रिप्शन करते हैं। The zoo is the place that animals, birds and insects of all kind live. चिड़ियाघर वो जगह है जिसमें जानवर, परिंदे और हर तरह के कीड़े मकोड़े रखे जाते हैं। अब आप देखें कि इससे आपको एक जगह का तसव्वुर आता है जिसमें हर तरह के जानवर हैं और जो जो जानवर आपको याद हैं आपके दिमाग में आ जाते हैं। तो ज़ू वो जगह होती है, उसको Urdu में चिड़ियाघर कहते हैं, जहाँ मुख्तलिफ जानवर रखे जाते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है, these animals are contained every hour of every day in small enclosures and cages. ये जानवर हर वक्त छोटे अहातों या पिंजरों में रखे जाते हैं। अब इससे आपके ज़हन में आता है कि वो जो जगह है चिड़ियाघर, उसमें अहाते बने हुए हैं और पिंजरे हैं जिनमें जानवर रखे जाते हैं। तो आपके दिमाग में एक इमेज आता है इस तरह का, जैसे ये एलिफेंट है, अहाते में रखा गया है, ये एक और एलिफेंट है जिसका अहाता है, और ये शेर जो है पिंजरों में बंद है सलाखों के पीछे। नेक्स्ट है, Zoos are a great source of entertainment for kids. चिड़ियाघर बच्चों की तफरीह का एक बहुत बड़ा ज़रिया है। बच्चे और बड़े सारे ही यहाँ पे तफरीह के लिए जाते हैं। तो अब आपके ज़हन में आता है कि बच्चे होंगे जो जानवरों को देखने के लिए आएंगे, जैसे ये ज़राफा है, इसको बच्चे देख रहे हैं। फिर है, Zoos were created so that humans can interact better with animals. Zoo इसलिए, चिड़ियाघर इसलिए भी बनाए जाते हैं कि इंसान जानवरों के साथ अच्छे तरीके से तामुल कर सकें। अब आपके ज़हन में आता है कि वहाँ ज़ू में जो है ना वो इंसान बातचीत कर रहे हैं, जानवरों को देख रहे हैं, उनसे जो है वो इंटरेक्शन कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरह से वो जानवर जो ऐसे हाथों में रखे जाते हैं, वो जो उनको देखने वालों को नुकसान भी ना पहुंचा सके और जिससे वो उनके करीब भी जा सकें। At zoo monkeys were jumping here and there with chattering. चिड़ियाघर में बंदर आपस में उछल कूद और अटकेलियां कर रहे थे। अब आपके ज़हन में आता है कि बंदर हैं जो आपस में अटकेलियां कर रहे हैं, उछल कूद कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस है, I saw a large green snake in the zoo. अब आप देखें कि लार्ज ग्रीन स्नेक, मैंने चिड़ियाघर में एक बड़ा सा सब्ज़ सांप देखा। तो आप ये देखें कि यही आपके ज़हन में पिक्चर बनती है, एक बड़ा सब्ज़ जो है वो कुंडली मारे हुए एक सांप बैठा हुआ है। I saw elephants which have long noses called trunks, large floppy ears and wide thick legs. मैंने एलिफेंट्स कहते हैं हाथी को, जिनके लॉन्ग नाक होते हैं जिसको ट्रंक्स कहते हैं, और लार्ज फ्लॉपी ईयर्स, बड़े बड़े उनके कान होते हैं, और वाइड थिक लेग्स और चौड़ी उनकी टांगें होती हैं। तो आप ये देखें कि ये है एलिफेंट्स। तो नेक्स्ट सेंटेंस है I saw dancing peacocks who has long neck and bright greenish blue colour feathers with moon like spots. मैंने एक डांस करता हुआ मोर देखा जिसकी लंबी गर्दन थी और उसके बहुत शोख सब्ज़ नीले रंग के पर थे और जिनके ऊपर चांद जैसे स्पॉट्स थे। तो इसके साथ ही आपके दिमाग में ये वाला जो है मोर की तस्वीर आती है। The housekeepers were feeding the animals and taking care of sick animals. Housekeepers कहते हैं जो जानवरों की देखभाल करते हैं, वो जानवरों को उनके पिंजरों में खुराक भी देते हैं और जब कोई जानवर बीमार हो जाए तो उसकी केयर भी करते हैं। तो ये देखें, हाउसकीपर जो है वो जानवरों को खाना खिला रहा है और ये भी खाना खिला रही हैं और ये जब बीमार है तो उसको दवाई भी पिला रही हैं। A zoo functions according to the regulations laid down by the government of the country. चिड़ियाघर गवर्नमेंट की तरफ से तयशुदा असूल ज़वाबित के मुताबिक काम करते हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि वहाँ पे बोर्ड लगे होते हैं कि डोंट फीड द एनिमल. जो विजिटर्स हैं, जो बच्चे सैर करने जाते हैं, उन्हें एनिमल को खुराक नहीं देनी चाहिए। Don't disturb torment or joke with animals, animals को तंग ना करें। Don't stick or throw anything into the animal cages, उनके केजेस में कोई चीज़ ना फेंकें। एंड डोंट लिटर, और ज़ू में गंद ना फैलाएं। Another purpose of having a zoo is that it is place where the species can grow, hence it protects its species. तो ज़ू में आपको बेबी एनिमल्स भी नज़र आएंगे कि जानवरों, चिड़ियाघर बनाने का मकसद ये भी होता है कि यहाँ जानवरों की नस्ल को परवान चढ़ाया जाए और उनकी नस्ल की हिफाजत की जाए। तो वहाँ पे आप देखेंगे छोटे एनिमल्स भी बड़े जानवरों के साथ उनके बच्चे भी फिर रहे होते हैं। चिड़ियाघर जो है, zoos zoos are very unfair to animals. They take the animals out of their natural habitats just for the sake of human entertainment. चिड़ियाघर जानवरों के साथ नाइंसाफ़ी है, जानवरों से उनकी कुदरती रिहाइश तफरीह की खातिर छीन ली जाती है। आपको पता है कि जानवरों की कुदरती रिहाइश जंगल है जहाँ पे वो आराम से अपनी मर्ज़ी से घूम फिर सकते हैं। तो यहाँ पे उनको बड़े बड़े पिंजरों में कैद किया जा सकता है। तो ये जो है उनके साथ ज़्यादती। तो उम्मीद है आपको descriptive paragraph जो है अबाउट ज़ू पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।